दोस्तों लास्ट येर गुगल के उपर 1338 करोड रुपे का फाइन लगाया गया था CCI द्वारा जो है Competition Commission of India उन्होंने का भी यह तुम बहुत ही जादा एंटी कॉम्पेटिटिव प्रैक्टिस कर रहे हो जिसके अंदर आपका जो प्ले स्टोर है उसके अंदर कोई एप स्टो प्रोड रुपे के फाइन को ना चुकाने के लिए इन्होंने नेशनल कंपनी लॉट ट्रुबिनल पे जाकर अपनी अपील फाइल करी थी कि भाईया देखो हमारे साथ में क्या क्या कर रहे हैं खाम खाकाई फाइन ले रहे हैं हमसे तो यहां पर इनकी अपील को reject कर दिया है अब जाके सारा ही दोशिन पर मंड दिया गया है तो इनको 30 दिन का टाइम दिया है कि 30 दिन के अंदर ये फाइन फटा फट चुका बहुत हुआ तो अब तेक बहुत सी कंट्री ने डिसकवर किया है कि चांद की जमीन पर पानी है यह वह बहुत सब बोल देते हैं कि चां प्रूफ है इस बार उन्होंने काया कि चैंग फाइफ मिशन के अंदर हमने कुछ अजीब से काच जैसे मोती देखे हैं मून के सरफेस के ऊपर जहां पर हम यह मानते हैं कि मून का सरफेस पूरी तरीके से पानी से कवर्ड है लेकिन अर्थ जितना नहीं अर्थ से तो बहु लेयर एक्जिस्ट करती है काफी नीचे मून के सरफेस के अंदर वहां तक हमें पहुंचना होगा उसके बाद में हम डिस्कवर कर सकते हैं कि पानी वहां पर मौजूद है लेकिन किस तरीके से निकालेंगे वह एक सोचने वाली बात हो जाती है लेकिन हम इसे बहुत सारे ल तो मतलब जापान नहीं है है ना मैंने जापान की तरीक सुना है लेकिन यहां पर चार लाग पैंतालिस हजार पेइंग यूजर है ब्लू वैरिफिकेशन बैच के लिए तो धन्दा काफी अच्छा चल रहा है इनका लेकिन आधे के करीम में यूजर ऐसे हैं जो कि पे कर र लेकिन उनके हजार से भी कम फॉलोवर हैं वो यूजर है दो लाख बीस हजार के करीब में लेकिन कुछ ऐसे यूजर भी मौजूद है जो 75,000 के करीब है लेकिन उनके सौ से भी कम फॉलोवर है लेकिन फिर भी उनको ब्लू वैरिफिकेशन बैच चाहिए पता नहीं किसको के अंदर हो या इनके ट्विट वगेरा को थोड़ा ऊपर रखा जाएगा जिनके पास में ब्लू वरिफिकेशन बैच नी है उनको थोड़ा सा कम प्रायोर्टी दी जाएगी तो यह फायदा तो होने वाला है दोस्तों आपने एक चीज नोटिस करी होगी कि कोविड के बाद म काफी जादा बाइक्स की और कार्स की चोरी होनी शुरू हो गई मतलब उस बीच में भी हो रही थी लेकिन इसके बाद तो काफी जादा हो गई लगता है किसी के बास काम धंदा है रहा तो उन्होंने इसी को अपना प्रोफेशन बना लिया तो यहाँ पर अब क्या होता है क हम जब भी car लेते है बाइक लेते अपनी कार या वाइक को बचाने के लिए हुम उसके अंदर gps fit करवा लेते है जिस से क्या होता है कि अगर इम पता है या पर है वहां से जा कर हम ले भी आते हो और हम police को भी बोल देते हैं कि यहां गाड़ी खड़ी है चलो हमारे साथ में मेरे दोस्के साथ में ऐसा हुआ था तो उसको तो वहीं से मिल गई थी बाई जहां पर खड़ी थी उसने GPS से लोकेट करके वो ले आया था चोरी करता था जिनके पास में से 12 चोरी की कारे मिली है एक इलेक्ट्रोनिक जैमर मिलाए तीन सो पेंतालिस कीज मिली है और लाखो का एक ऐसा डिवाइज मिलाए जो की की मेकिंग मशीन है मतलब किसी भी कार की बाईक की वो चाबी बना सकते हैं इनके पास में ऐसी दो मशीने थी जिसे कि ये सारे काम कर सकते और इसी किसासा तीन वौकी टॉकी और इनके पास में हतियार भी होते है तो ये ऐसे इनी निकलते कहीं पर भी चोरी करने हैं इनका पूरा बंधोबस्त होता है कि अगर कुछ होगा तो उसके लिए भी है तो ये भी होता था लेकिन उस वक्त में इनकी advertisement भी चला करती थी कि भाया अगर आप ऐसे बात करने से तंग आ चुके हो तो आपके लिए ये headphone type का भी device आ चुका है जिसको आप attach को और अपने receiver से और उसके बाद में बात करते रहो दो नोई हाथ आपके free रहेंगे लेकिन से इसको किसी ने लिया ही नहीं होगा तो हर एक चीज अब AI के उपर जा रही है डेंटल इंडस्ट्री भी शायद आने वाले वक्त में robotic होने वाली है यहाँ पर एक डेमो दिखाया गया इस वीडियो के अंदर जो की कुछ इस तरीके के कितनी आराम से दात लगा देता है अ उनको सिर्फ एक ही रिस्ता दिखता है इन डिप्रेशन से छूटने का वो है तो यहाँ पर फेस्बुक के ओपर एक बंदा लाइफ कर रहा था 25 साल का दिल्ली का रहने वाला जो की यही काम करने वाला था जिसके बाद में फेस्बुक की टीम तुरंत ही उसके एसोशेट न तुम्हें इतनी ही दुनिया छोड़ने का वो हो जाता है कि अब मेरी जिंदिगी में कुछ राई नहीं तो ऐसा करो नो सब कुछ छोड़के सब मोमाया छोड़के कई पर भजन किरतन करने के लिए चले जाओ कहीं पर मतलब जिस भी धरम में आप बलीफ करते हो उसकी सेवा करने चाले जाओ सब कुछ छोड़ दो जब छोड़ना ही यह झीमन तो यह उनको दो कि मतलब चलो अब हम तुम्हारी शरण में आगए अब हम तुम्हारी सेवा करेंगे कुछ ऐसे ही कर लो जब छोड़ना ही सब कुछ है मोमाया त्याग हो बाबा बनके बैठ देओ कहीं उसमें ज्यादा कमा ही हो जाएगी अक्चुली में तो चल गए तो